तो मेरे पीछा आप लोग देखी सकते हैं और मैं निकल चुका हूं और एक मज़ेदार सफर पर कोलकाता से मैं जा रहा हूं अभी त्रिपूरा अगरतला जो मेरे पीछे ट्रेन देखें देखते हैं वह है शियाल्दा कांचंजंगा एक्सप्रेस जो अगरतला तक जाती है औ और कल रात मैंने शियाल्दा पर ही स्टे किया था जोमिटरी पर पर हवार टेन रुपीज करके था तो मैंने आठ घंटे के लिए ले ले लिया था जो सिर्फ मुझे पढ़ाए तो मेरा ट्रेन है छे बचकर 35 मिनिट मैं अभी ट्रेन से बाहर आकर बैठा हूं और मेरा ट्र बचकर 21 मिनिट थोड़ी देर में निकल जाएगा उन टाइम है और मेरा जो सामान है वह सब कुछ लोट कर लिया हूं तो देखते रही है और बहुत ही मज़ा आयागा मैं अभी आ चुका हूं ट्रेन पर और दो मिनिट के अंदर ट्रेन छोड़ देगा स्याल्दा से जाते ह यह आशा करते हैं यह फॉर्ण भी बच गया है यह हमारे ट्रेन की यल्दा से रवाना हो गया है विजार है यल्दा से पस्ट्रॉल्टों का दखिने सर्ट धीरे धीरे पिरके निकल रहा है मैं अभी आकर मेरे सीपर बैठा हूं देर से तो ट्रेन चूर्ज है लेकिन अभी भी जो दखिने सर्ट है वापन नहीं आया है थोड़ी दिर में पहुंच जाएगा दखिने सर्ट हॉल्ट प्रश कर चूके हैं जन्हार रोट शो का बर्दवान जैक्सन यह जन्हार रोट स्टेशन पर वोई भी वोड़ नहींगा प्रेन जैसे चल रही है अब बैसे गती कि चल रही है और बन्हाद उतर के पूढ़े कुछ लिए नासता क्योंकि है आगावागी नासता नहीं लेगा है अब लोग देख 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 रही है और लिक देख दो आप यूज्ट का विवो ते जल रहा है दिख देख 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 के लिए हुख वारेता भाय आप्याप्याव जाय फ्टार लड़ार जिलगा हो जाहिए झार खफे पीए टूरा ठारवा फ्यां ते सा श्युर्प एंड़ाई एंड़ादाऊता भी घ्टी जामावे विल्गाई़ाई एंड़ाई टूरो भीएृूर्शा गले जाब टीए। यहां पर है इस ट्रेंट का सेगेंड मॉल्ट तो मैं हूं मीडियल वर्थ पर और कल रात पूरा सोया नहीं तो अभी जाकर यहां दस मिनिट वॉल्ट है तो कुछ सामन करें लेते हैं खाने के लिए नास्ता के लिए आप लोग देखते रहें व्लॉग को बंदेखते हैं तो इसे उतर कर आगया हूं बर्थवान जंक्शन प्लैटफॉम और यह देखी सकते प्लैटफॉम यह पूरा बर्थवान जंक् सामने जाके देखते हैं खाने के लिए कुछ मिलता है आप लोग देखते हैं कंट्री आसली तो अब जाकर देखते हैं रिक्वेस्ट करके तो यह हैं मेरा बर्थ और यह दोनों नीचा वारा यह दूर और यह मिडल बर्थ तो इसमें मैं अभी सब कुछ सेट्र लिया हूं थोड़ी दिर के बाद सो जाओंगा तो मेरा पुरा मिडल बर्थ का बेट तैयर हो गया है तो अधर से 36 गंटा दर पे रहूंगा तो पुरा बेट और साइड से सो जाते हैं देखते हैं यह ब्लोग को कॉंटीनियूस लिए तो गाइज मैं अभी हूँ न्यू फरक का जांक्शन पर और जा रहा हूं फूट पैंट्री पर तो फूट पैंट्री से जाकर कुछ खरीद लेंगे खाने के लिए तो गाइज मैं अभी हूं न्यू फरक का जैंक्शन पर और फूट पैंट्री से जाकर मैंने थोड़ा केक और बिस्किट खरीद लिया है क्योंकि ट्रेंड में खाने के लिए कुछ नहीं मिला है तो ने देखते हैं न्यू फरक का जाएंक्शन और यह देखिए यह सामने जो तिस्ता नादी का उपर फरक का बात है हम लोग इसके उपर से जा रहे है और यह है नादी यह लिए PP में प् танat कर Hey मैं घूलॉ inc वा इके लिएिष और टूलॉ ऑली और में भाल्यूर है और तंडिक झाल्यू वा भला तो आब बाहिको था राने जила को वे यह वैसे झाया हैं ऑर वाने जिए उगली है तो यहाँ पर जो हाइवे देख रहे है वो हे गोहाटी माल्दा गोहाटी हाइवे इधर से जाकर गोहाटी जाते हैं कलकाता से हाइवे से हम लोग जा रहे हैं अभी माल्दा स्टेशन के तो मैं भी नीचे जाओंगा और जाकर देखते हैं बाहर क्या हालत है आने को कुछ मिलता है या नहीं जाते हैं इस रही है मैं फाइनली आ चुक्त हूं माल्दा स्टेशन और मेरे पीचे देखी सकते हैं बोडा माल्दा फ्लेटफॉर्म और मैं अभी जाओंगा कुछ खाने के लिए और भूनने आपर मिलेगा पता नहीं वहाँ पर बोड कंट्री देखा था पैंट्री पेंट्री पेंट्री पें कि अधर जाके बैट हूंगा ट्रेंड के अंदर जाते हैं आप लोग देखते रही है तो मैं अभी आ गया हूं सीट पर तुलेगे सकते हैं मेरे सिर्फ ये सीट लग रहा है अपर बर्त का तो लेट के ही रहना परता है इदर बहुत ही बोरीं सफर हो रहा है यह वाला तो फ मैं अभी आ चुका हूं जलपाई गूरी जंक्शन पर और आज पूरा दिन ही मेरा नींद में कटाए तो क्योंकि ट्रेंड में भी कुछ करने के लिए नहीं था इसलिए सो रहा था पूरा दिन और अभी बजरे कारी साड़े छे तो हम लोग बहुंच गये हैं यू गंटे के बाद या थोड़ी तुरे तीनचा स्टेशन के बाद हम लोग पहुच जाएंगा आशाम और वहापर गुहाटी जाते हैं यह देखी सकते हैं नियो जलपाई गुरी जैंक्शन और मैंने ले लिया है रोटी और सबजी और यह हमरा ट्रेंट का अंजन जन का एक्सप्रेस तो करीब और चार-पाच गंटे के बाद हम लोग अच्छा म पहुच जाएंगे जाते हैं मेरे कोच के अंदर बीफाइव है मेरा कोच भीफोर भीफोर है मेरा कोच यह वाला जाते हैं अंदर अजन जनक्षन से निकल तुका है और अब जाएगा अलिपूर दुवर तो मैं भी आकर बैठ गया हूं वेट करते हैं कितना दिर लगेगा अलिपूर दुवर फिर यूपर वाला जो सीट है वह खाली हो जो हो जाएगा क्योंकि वह लोग है का पर अलिपूर दुवर के बाद में जो स्टेशन आता है वहाँ पर उतर जाएगा कोच भीहर पर न्यू कोच भीहर पर तो मैं हो सकते उपर जा सकता हूं यह देखिए मेरा सामान का हालत देखते रही है हमारा ट्रेन अभी आकर पहुत चुका है कुछ भीहर जो स्टेशन है वहाँ पर और असाम जाने के लिए हमारा और एक होल्ट होगा वह है अलिपूर्दवार होल्ट तो वहां से हम लोग चले जाएंगा आश्राम और इधर से पाच मिनिट का होल्ट है इधर से निक भीकाल जाएंगे देखते रही है व्लोग तो मेरा भी खाना खाना भी खतम हो गया और हम लोग है अलिपूर्दवा स्टेशन और हमारा ट्रेन भी छोड़ देंगा इधर से तो यह है अब है हम लोग अब फैर रखते गे आशाम में वह जाते हैं देखत रही है एक है मेने बेट तयार कर लिया है और एक दो स्टेशन के बाद मैं सो जाओंगा मेरे मिडिल वर्त है तब यह उपर जाते हैं हम लोग अभी आ चुके हैं आसाम के अंदर और यह है पहला हॉल्ट कमक्खगुरी जो अभीत्र स्थान है कमक्खगुरी स्टेशन लेकिन कमक्खगुरी जैं अच्छा लगर आए असाम वाइज बेंगल से निकल के असाम चले आए तो देखते हैं यह व्लोग मैं भी आ गया हूं आसाम के सेगंड होल्ट गोशाए गाओं में और यहां पर भी दो मिनिट का हॉल्ट है तो आज का व्लोग यहीं अंड करते हैं क्योंकि मुझा भी सोने में जाना है व्लोग को अच्छा लगा तो लाइक कोमेंट शेयर और मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर करना तो टाटा बई बैई